दो क्षेत्र है, एक संसार का, एक भगवान का, और तीसरा तो बस जीव ही है। तो ये जीव भगवान की ओर जाना चाहे और संसार में रहना चाहे, बड़ी मुसीबत है। दुश्मनों के बीच में रहना और दोस्ती और कहीं करना, ये दो विरोधी बात है। कुछ लोगों का हृदय कोमल होता है, जल्दी पिघल जाता है। वो भगवान के लिए, गुरु के लिए भी आँसू बहा देते हैं और संसार के लिए भी आँसू बहा देते हैं। माँ, बाप, बेटा, स्त्री, पति, भाई, बहन, इनके मरने पर या दुख होने पर उनका हृदय पिघल जाता है, रोने लगते हैं। और जिनका हृदय कठोर होता है वो संसार में भी और भगवान के एरिया में भी कठोर रहते हैं। लेकिन ये बात गलत है, इससे काम नहीं बनेगा। काठिन्यम विषये कुर्यात द्रवत्वम भगवत पदे। संसार में तो वज्र के समान कठोर मन करना होगा। ओए मरे जिए, कोई नुकसान हो कुछ हो, हम आत्मा हैं, हमारा यहाँ कोई नहीं है, हुआ करे नुकसान। देखो, आप लोगों के पड़ोसी का कोई नुकसान होता है, कोई मरता है, आप आवाज सुनते हैं, ऐ क्यों रो रो रहे भाई ये पड़ोस वाले, उनका बेटा मर गया। अच्छा अच्छा, अरे कल तक तो ठीक ठाक था, हाँ रात को मर गया, अच्छा अच्छा, अरे भाई नाश्ता बन गया, है ना? वो इतना रो रहा है, घर भर जवान लड़का मर गया और तुमको अपनी नाश्ते की पड़ी। अरे हाँ भाई, अभी जाना पड़ेगा हमको श्मशान घाट, वो मर गया है ना, मुसीबत एक आ गई। जल्दी नाश्ता वास्ता करा दो, फिर जाना है। यानी कोई असर नहीं आपके हृदय के ऊपर, क्योंकि पड़ोसी है। अब आपके बेटे को जरा सा गिर करके चोट लग गई। हाँ हाँ कहाँ लगा बेटा? किधर लगा? हाँ एक्सरे कराओ। ये क्या है? अरे कराओ एक्सरे, ड्यूटी का पालन करो, लेकिन हाँ हाँ क्यों कर रहे हो? नॉर्मल होके कराओ, हँसते हुए। भीतर से फीलिंग न हो कि ये हमारा है। जब पैदा हुआ तभी आपने गलती की, खुशी मनाया। बस अब आप रोएँगे, इसके पीछे बच नहीं सकते, सारी ज़िंदगी रोएँगे, क्योंकि खुशी मनाया आपने। गलती की आपने प्रारंभ में उसको अपना मान लिया, अब बात लग गई बीमारी। <laughs> मेरा मेरा भाई, मेरी बहन, मेरी बीबी, तो ये नहीं चलेगा। दो विरोधी बात करनी पड़ेगी। संसार में कठोर बनो, ये तुम्हारा नहीं है, केवल ड्यूटी करो। देखो हॉस्पिटल में एक नर्स होती है, एक डॉक्टर होता है, रोज मरा करते हैं लोग। अपना मर गया, ले जाइए, बाहर ले जाइए, बड़े नॉर्मलिटी से कह देता है, जिसका मर गया वो रो रहा। ऐसे ही तुमको संसार में बनना है, क्योंकि संसार में रहना है। लेकिन हरि गुरु के एरिया में अत्यंत भोला बनना है, सरल बनना है, मृदु बनना है, कोमल बनना है, नवनी मक्खन के समान।
आप कहें ये दो विरोधी बात कैसे करें? अरे रोज तो करते हो। ये पाँच छह दस हैं कुल जमा टोटल जहाँ आप पिघलते हैं, माँ, बाप, दो ये होंगे, बीबी, पति, एक ये होगा, और दो चार दस बच्चे होंगे, मान लिया। बस इतने में तो आप पिघलते हैं, बाकी जगह कठोर हैं। अब इतने में भी कठोर बन जाओ, बस काम बन जा। मन खाली हो गया, अब लगा दो भगवान के एरिया में। और अगर नहीं होते तो करोड़ों जगत गुरु के बाप आवे, समझावे, आप सिर हिलावे, काम नहीं बनेगा। देखो, रोज सवेरे हम 10-15 मिनट बोलते हैं, वो कितना मूल्यवान है, करोड़ कल्प में आप लोग नहीं समझ सकते। हज़ारों वर्ष शास्त्र वेद पढ़कर जो आप नहीं पा सकते, वो मैं दस मिनट में देता हूँ रोज। नई नई बातें, तत्वज्ञान गहरा आपकी बुद्धि में भर जाए। तो ये दो विरोधी बात आप रोज करते हैं, कोई नई बात कृपालु नहीं सिखाने आया। रोज करते हैं आप। ये दस बारह में आप पिघल जाते हैं, फिसल जाते हैं। और जहाँ पिघलना चाहिए, वहाँ एक्टिंग करते हैं मंदिर में जाकर। गुरु जी के पास जाके दंडोत तो लंबी करते हैं, धन की सेवा भी कर देते हैं, लेकिन मन को संसार में रिजर्व रखते हैं। मन का अटैचमेंट संसार में है और भक्ति हो रही है हरि गुरु की तो ये तो उल्टा कर्म योग है तो उल्टा फल देगा। जहाँ मन का अटैचमेंट होता है, उसी का फल मिलता है, ये रट लो। यान्ति देवव्रता देवान पितरीन जानति पितृव्रता, भूतानि जानति भूतेज्या यान्ति मध्याजिनोपि माम। अर्जुन, सात्विक, राजस, तामस तीन तो माया वाले हैं और एक दिव्य हरि गुरु। इन चारों में जहाँ मन का अटैचमेंट होगा मरने के बाद उसी की प्राप्ति होगी, उसी लोक में जाओगे, उसी की संपत्ति मिल जाएगी। जैसे एक बाप के चार लड़की है, उन्होंने चार ग्रेजुएट से ब्याह कर दिया। एक ग्रेजुएट आईएएस में आ गया, आ साहब हो गया, उसकी बीबी मैम साहब। एक पीसीएस में आया, एक क्लर्क रहा और एक शराबी हो गया। तो ये चारों लड़कियों का भाग्य लड़कों के समान हुआ, उसी का फल मिलेगा उनको जहाँ ब्याह हुआ, संसारी प्रॉपर्टी। ऐसे ही Spiritual जगत में आपका मन इन चार लोगों में जहाँ होगा उसी का फल मिलेगा। अब आपको क्या चाहिए ये सोच लीजिए। दिव्यानंद चाहिए कि स्वर्ग का सुख चाहिए, कि मृत्युलोक के चप्पल जूते चाहिए, कि नरक के कोड़े चाहिए, जो चाहिए उसी में मन का अटैचमेंट कर दीजिए। अब आप बबूल का पेड़ बोए और आप कल्प वृक्ष का फल चाहे तो ये नहीं हो सकता। मन संसार में हो और भगवान मिल जाए, ये 420 नहीं चलेगी। संसार में चलती है। हम किसी से एक्टिंग करके स्वार्थ सिद्ध कर लेते हैं, भगवान के यहाँ नहीं चलती, क्योंकि वो भीतर बैठा नोट करता है। इसलिए इन दोनों बातों को मस्तिष्क में रखकर अपना कल्याण करना है।